तो महायुद के बीच वलादी मेर पुतिन बेलारूस का दौरा करने जा रहे हैं सुमवार को पुतिन बेलारूस के दौरे पर आहेंगे वही पुतिन के दौरे से पहले बेलारूस में बड़ी मिलिटरी ड्रिल चल रही है और ऐसे में यूक्रेन पर हमने के संकेत लगातार मिल रही हैं पेलारूस की जमीन, रूस की स्क्रेट पोतिन करेंगे, जल्द मिसाइल है यूक्रेन पर बरसेंगे तबाही के शोले पूरी दुनिया इस बात की उमीद जगाए बैटी थी कि 24 फरवरी से जो युद्ध किया, रूस और यूक्रेन के बीच जल रही है उसके शोले परफीले मौसम में शांस बढ़ते नज़र आएंगे क्रिस्मस के मौके बार आगे आकर खुद पुतिन अपनी तूपों को शांत करने का आदेश देंगे लेकिन पुतिन के एक बयान ने युद्ध के मैदान में फिर से तहशत का बम फूर दिया पुतिन ने साफ कर दिया है कि मौका चाहें क्रिस्मस का हो जब फिर नियू एर का रूस के टैंक शांत नहीं होने जा रहे हैं इन सब के बीच लगतार पुतिन की पल्टर बड़े हमले की तैयारी में जुटी हुई है एक ऐसी ही तस्वीर ने यूकरेन को गौफ में डाल दिया बेलारूस में मिलिटरी ट्रेनिंग में रूस की सेना जुटी हुई है ये वही बेलारूस है जिसकी जमीन का सबसे पहले इस्तिमार 24 वरवरी को रूस ने किया था जब बेलारूस के रास्ते ही यूकरेन पर रूस ने हमला किया था और फिर देज रवतार से यूकरेन के कई शहरों पर कबज़ा कर लिया था एक बार फिर उसी बेलारूस की जमीन पर ड्रिल चल रही है बेलारूस से जो ड्रिल की तस्वीर सामने आई उसमें गुन-गुनाती धूप में बर्फ के बीचों बीच बड़े बड़े टैंक के साथ बेलारूस के सैने ड्रिल करते दिखे इसमें किसी तरह के विस्वोट या बम फटने की आवास तो नहीं आए लेकिन इस वीडियो के जर्ये एक संदेश यूक्रेन को दे दिया गया है कि वो भूल कर भी क्रिस्मस के जशन में नक हो जाए क्रिस्मस को सबसे बड़े त्योहार की तौर पर पस्चिमी देशों के साथ सार रूस, यूक्रेन और आसपास के देशों में मनाया जाता है तो मीत थी कि शायद क्रिस्मस तर युद्ध को रोका जाए लेकिन पहले पुते इन ने युद्ध न रोकने का एलान किया उसके बाद बेलारूस से ड्रिल की तस्वीर सामने आई है जिन बेलारूस के सैनिकों को क्रिस्मस की तैयारी करते दिखना चाहिए था वो जंग के मैदान में लड़ने के लिए तैयार दिख रहे है तो वहीं से बीच एलान किया गया है कि जल्द ही पुते बेलारूस के दौरे पर जाएंगे क्रिस्मस और निव एर से पहले पुतें के बेलारूस के दौरे को लेकर यूक्रेन भी अलट मोड पर आ गया है क्योंकि एक तरफ बेलारूस में लगतार ट्रेल हो रही है तुम्हें दूसरी तरह पुतिन का बेलारूस का तौरा यूक्रेन पर एक नए खत्रे के मन्राने का संकेत दे रहा है